राश्टपती द्रोपदी मुर्मू ने जारखंड मुक्ति मूर्चा के प्रत्रिनीदी मंडल को मिलने का वक्त नहीं दिया है। दरसल जामूमू के 50 सदस्य प्रत्रिनीदी मंडल ने राश्टपती से मिलने का समय मांगा था। राश्टपती, द्रोपदी, मुर्मुद्वारा मिलने का समय नहीं देने पर जे-म-म के महासचिव विनोत पांडी ने दुख और आश्चरे जताया है। उन्होंने कहा कि राश्टपती भवन से हमें सूचना दी गई कि समय की कमी की वजह से प्रतिनीली मंडल से मिलना संभव नहीं है। उनसे मिलने का समय नटबंधन के लोगों के लिए मांगा गया था जिसमें सांसत, विधायक और पार्टी के पताधिकारी उस परतिनीदी मंडल में सामिल होते हैं। चार तारिक को यह पत्र हम लोगों के द्वारा भेजा गया था। और चार तारिक के बाद जो सुचना हम लोगों को प्राप्त होई है राष्टपती भवन से। वह बहुत आश्चर जनक है और दुर्भा के पुर्ण भी है। इस राजी के लोगों के लिए जाकन मुक्ति मुर्चा के लिए और गडबंधन के लिए। राष्टपती महोत्या के यहां से हम लोगों को सुचना दी गई कि समय अभाव के कारण। इस परतिनी भी मांड़ से मिलना संभव नहीं है। वहीं विनोध पांडी ने कहा कि सरना कोड आरक्षण और स्थानी नीती के मुद्दे पर राष्टपती से मिलने का समय मांग गया था। विनूत पांडी ने कहा कि ये मुद्दे जारखंड की जनता से जुड़े जुलंत मुद्दे हैं। सरकों पर लगतार लोग अपने हक अधिकार की बात करते हैं और इसके लिए लराई भी नरी जारी है। इसके को 10% आरक्षन लागू है। उसको बढ़ा करके 12% किया गया और ओभी सी को जो 14% आरक्षन इस राजी में मिल रहा है। उसको ब्रहा करके 27 पर्शंट किया गया और ये विधान सभा के अंदर से बहस हुई विधेयक आया और उसको पास करके राज जिपाल महोदय के पास इसको भेजने का काम किया गया लेकिन आप लोग भी जाते हैं कि काफी दिनों तक इस मामले को लंबित रखने के बाद राज जिपाल महोदय के तरफ से जो टिपनी आई वो भी टिपनी इस राज के लोगों के भावना के बिल्कुल विप्रित थी राष्टपती द्रोपदी मुर्मू से समय नहीं मिलेने से जामुमो को बड़ा जटका लगा है अब जामुमो इन मुद्दों पर मोदी सरकार पर हमला बोलेगी और बीजेपी के खिलाफ जारखंड में एक बड़ा अभिहान चलाएगी पंजाब केसरी टीवी के लिरांची से आश्वतोष सिनहा की रिपोर्ट